योग गुरु स्वामी रामदेव को कोरोनिल दवा के मामले में सुप्रीम कोट से बड़ी राहत मिली है सुप्रीम कोट ने गुरुवार को चिन्ने की एक कमपनी की याचका को रद करते हुए पतंचली के अपने उत्पाद का ट्रेड मार्क कोरोनिल रखने पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है बतादे की कमपनी ने दावा किया था कि साल 1993 से कोरोनिल नाम उसके पास है बताते चले कि याचका करता ने सुप्रीम कोट में अरजी लगाते हुए मद्रास हाई कोट के आदेश पर रोक लगाने की मांग की थी जिसमें कोट ने पतंचली को कोरोनिल ट्रेड मार्क शब्द का इस्तमाल करने की इजाज़त दी थी चन्ने की कमपनी अरुद्रा इंजीनियरिंग लिमिटेड की इस अरजी पर सुनवाई से इनकार करते हुए सुप्रीम कोट ने राम देव की कमपनी पतंचली को बड़ी राहत दी है बता दे कि मद्रास हाई कोट की सिंगल बेंच ने पहले पतंचली पर 10 लाख कार जुरुमाना लगाते हुए इस ट्रेड मार्क के इस्तमाल पर रोक लगा दी लेकिन इसके बाद दो जजों की बेंच ने सिंगल बेंच के आदेश पर रद करते हुए पतंजली को राहत देते हुए ट्रेड मार्क इस्तमाल करने की एनुमती दी थी जिसके बाद ही अरुद्रा इंजीनियरिंग ने सुप्रीम कोट में हाई कोट के इस फैसले को चुनौती दी थी लेकिन सुप्रीम कोट ने सुनवाई से इनकार कर दिया मतलब साफ है कि अब मामला मदरास हाई कोट में ही चलेगा जानकारी सूत्रो एवं सूत्रु श्रोज से प्राप्त है इस जानकारी पर आपकी क्या रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताए बाकि तमाम जानकारी के लिए बने रही है हमार साथ SPN 9 न्यूज रूम से शृतिक रिपोर्ट